सीबीआई ने भ्रष्टाचार के आरोप में केजरीवाल को गिरफ्तार किया और सीबीआई ने उन्हें ट्रायल कोर्ट में पेश किया। आपको बता दें कि कोर्ट ने केजरीवाल को 3 दिन की सीबीआई रिमांड पर भेजा था, जो आज खत्म हो रही है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की सीबीआई रिमांड आज खत्म हो रही है। सीबीआई आज उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश करेगी। बुधवार सुबह सीबीआई ने भ्रष्टाचार के आरोप में केजरीवाल को गिरफ्तार किया और सीबीआई ने उन्हें ट्रायल कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने केजरीवाल को 3 दिन की सीबीआई रिमांड पर भेजा था, जो आज खत्म हो रही है। उधर केजरीवाल की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी आज देश भर में विरोध करेगी। आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता सड़क पर उतरकर देश भर में विरोध प्रदर्शन करेंगे। आम आदमी पार्टी नेता संदीप पाठक ने बताया कि देश भर में आपके कार्यकर्ता केंद्रीय जांच एजेंसियों के दुरुपयोग और केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर बीजेपी के खिलाफ विशाल धरना प्रदर्शन करेंगे। दिल्ली में आम आदमी पार्टी बीजेपी मुख्यालय का घेराव भी करेगी।
और चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी आज देश भर में विरोध करेगी। आम आदमी पार्टी के नेता और कार्यकर्ता सड़क पर उतर करके देश भर में विरोध प्रदर्शन करेंगे। आम आदमी पार्टी नेता संदीप पाठक ने यह बताया कि देश भर में आपके कार्यकर्ता केंद्रीय जांच एजेंसियों के दुरुपयोग और केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर के भाजपा के खिलाफ विशाल धरना प्रदर्शन करेंगे। दिल्ली में आम आदमी पार्टी बीजेपी मुख्यालय का घेराव भी करेगी। तो आज देश भर में जो है आम आदमी पार्टी प्रदर्शन करने वाली है। आपको बता दें कि दिल्ली में बीजेपी दफ्तर का घेराव जो है वो आज आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो करते हुए दिखेंगे। और कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने एक अखबार में आर्टिकल लिखा है जिसमें उन्होंने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने नीट पेपर लीक मामला, इमरजेंसी, चुनाव नतीजे और स्पीकर चुनाव पर अपनी बात रखी है। सोनिया गांधी ने अपने लेख में यह लिखा है कि प्रधानमंत्री परीक्षा पर चर्चा करते हैं लेकिन नीट पर वो चुप हैं। वहीं सोनिया गांधी ने अपने लेख में यह लिखा है कि सरकार की तरफ से जब हमसे स्पीकर चुनाव में समर्थन की मांग की गई तो हमने कहा कि परंपरा के मुताबिक उपाध्यक्ष का पद विपक्ष को मिलना चाहिए, लेकिन सरकार ने हमारी मांग नहीं मानी। और CBI Bihar NEET paper leak मामले में जिन 7 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है उन्हें दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में सीबीआई पेश करेगी। आपको बता दें कि गिरफ्तार 7 आरोपियों को लेकर के सीबीआई पहुंचेगी दिल्ली। कड़ी सुरक्षा के बीच सातों आरोपी को दिल्ली में जो है ले जाएगी सीबीआई, ले आएगी। और आपको बता दें कि सीबीआई ने दिल्ली ले जाने की तैयारी जो है वो भी शुरू कर दी है। कभी भी सातों आरोपियों को सीबीआई साथ में लेकर के दिल्ली के लिए निकल सकती है।
तो नीट पेपर लीक कांड की जांच कर रही सीबीआई देर रात तक गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ करती रही। पेपर लीक कांड में रिमांड पर लिए गए चिंटू उर्फ बलदेव और मुकेश से पूछताछ की गई। साथ ही हजारीबाग के ओएसिस स्कूल के प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल से भी पूछताछ करती रही। सीबीआई के अधिकारी कई गुत्थियों को सुलझाने में व्यस्त रहे। देर रात तक सीबीआई कार्यालय के बाहर हलचल जो है वो तेज होती हुई दिखी। आपको बता दें कि नीट पेपर लीक कांड में गिरफ्तार मनीष प्रकाश और आशुतोष कुमार के जब्त मोबाइल से सीबीआई को कई क्लू मिले हैं। साथ ही आपको यह भी बता दें कि सीबीआई ने मनीष प्रकाश और आशुतोष को रिमांड पर ली।